Dubai में आया नया Traffic नियम, लगेगा पचास हजार दिरहम का जुर्माना, साथ ही देश से किया जाएगा निर्वासित। नमस्कार, मैं हूं प्रिया झा और आप देख रहे हैं uae khabar. खबर शुरू करने से पहले आपको जानकारी देते चले कि अब आप हमसे हमारे ट्विटर पर भी जुड़ सकते हैं, जहां पर आपको यूएई की तमाम खबरें, तमाम जानकारी सबसे पहले मिलेंगी। आपको बता दें, ट्विटर पर जुड़ने के लिए इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में हमने अपना ट्विटर का लिंक दे दिया है, आप वहां जाकर हमसे जुड़ सकते हैं। तो चलिए अब खबर शुरू करते हैं। बता दें, Dubai शहर में मोटर चालकों के लिए एक नए दंड और सख्त नियम पेश किया गया है। इसमें खास करके प्रवासियों को सावधान रहने की ज़रूरत है, क्योंकि अगर वो इस नियम का उल्लंघन करते हुए पकड़े जाते हैं तो उन्हें जुर्माने के साथ देश से निर्वासित भी कर दिया जाएगा। बता दें, स्थानीय मीडिया रिपोर्टों के अनुसार नियम उल्लंघन पर पचास हजार दिरहम तक का जुर्माना है और प्रवासी मोटर चालकों के लिए पचास हजार दिरहम के साथ निर्वासन दंड के रूप में निर्धारित की गई है। बता दें, संशोधित यातायात कानून गुरुवार 6 जुलाई को लागू हो गए हैं। संयुक्त अरब अमीरात के उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री और Dubai के शासक शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मकतूम ने 2023 की डिक्री संख्या 30 जारी की थी। यह 2015 की डिक्री संख्या 29 के तत्वों को अपडेट और संशोधित करता है। बता दें, यह आदेश अमीरात की सड़कों पर गंभीर उल्लंघनों के बाद Dubai में वाहनों को जब्त करने से संबंधित है। यदि किसी वाहन को कुछ कारणों से जब्त किया जाता है तो उसे छुड़ाने के लिए पचास हजार दिरहम का जुर्माना देना होगा। अब ये कुछ कारण क्या है, चलिए बताते हैं। बता दें, पक्की सड़कों पर रिक्रिएशनल मोटरसाइकिल चलाना इस अपराध की श्रेणी में आता है। वहीं वाहन को लापरवाही से या इस तरह से चलाना जिससे लोगों और संपत्ति को खतरा हो, नकली और गैर कानूनी लाइसेंस प्लेट के साथ गाड़ी चलाना, जानबूझकर पुलिस वाहन से टकरा जाना या फिर 18 वर्ष से कम आयु में वाहन चलाना। बता दें, इन कारणों से अगर आपकी गाड़ी जब्त की जाती है तो आपको उसे छुड़ाने के लिए एक लाख दिरहम का जुर्माना देना पड़ेगा। वहीं बता दें कि अगर आप गाड़ी की गति बढ़ाते हैं या शोर को बढ़ाते हैं तो आपकी गाड़ी जब्त कर ली जाती है, या उल्लंघन करने के बाद आप पुलिस से बचकर निकल जाते हैं या बिना लाइसेंस प्लेट के गाड़ी चलाते हैं तो आपकी गाड़ी जब्त कर ली जाएगी। और ऐसी परिस्थिति में जब्त किए गए वाहन को छुड़ाने के लिए कम से कम दस हजार दिरहम तक का आपको जुर्माना देना पड़ेगा। यातायात कानूनों के तहत अगर किसी वाहन पर छह हजार दिरहम से अधिक का यातायात जुर्माना लगाया गया है तो Dubai पुलिस उसकी गाड़ी को जब्त कर सकेगी, जिसके बाद आपको गाड़ी को छुड़ाने में काफ़ी पैसे लगेंगे और इसके साथ ही आपको निर्वासित भी किया जा सकता है। बता दें, Dubai यातायात कानून यह भी कहता है कि भारी वाहन के गैर यूएई राष्ट्रीय चालक यानी कि जो प्रवासी हैं, जो यूएई के नहीं हैं, उनको देश से निर्वासित कर दिया जाएगा यदि वह लाल बत्ती के माध्यम से भारी वाहन चलाते हैं तो। अब सवाल ये है कि जब्त किए गए वाहन को छुड़ाने के लिए मालिक को क्या करना होगा, तो चलिए बताते हैं। दरअसल मिनिमम अलॉटेड टाइम समाप्त होने तक मालिक को प्रतीक्षा करनी पड़ेगी।
वहीं Traffic फ़ाइल के अनुसार सभी जुर्माने का मालिक को निपटान भी करना होगा। वहीं उल्लंघन का निवारण या निराकरण मालिक को करना पड़ेगा। उसके बाद दुबई पुलिस द्वारा जारी किसी भी अन्य शर्तों को मालिक को पूरा करना होगा। ये तमाम प्रक्रिया के बाद उन्हें उनकी गाड़ी वापस कर दी जाएगी। ये थी तमाम खबर। बने रहिए ऐसी खबरों के लिए uae khabar पर।